आपने कई सब्जीयों के नाम सुने होंगे और उनका जायका भी लिया होगा उन्हीं में से एक है परवल हाला कि ये सब्जी दिखने में तो छूटी होती है लेकिन सहत के लिए इसके बड़े फायदे हैं और ये एक ऐसी सब्जी है जिसके खेती किसान किसी भी सीजन में कर सक सब्जी की मांग गाउं से लेकर शहरों तक खूब होती है याद परवल की खेती वेग्यानिक सुझावां को ध्यान में रखकर की जाए तो इसकी उपज किसानों को अच्छा मुनाफ़ा भी दे सकती है आज के सलाम मश्रा के एपिसोर में जानिए कि कैसे किसान परवल की ख परदेश, गुजरात, असम और महाराष्ट में भी इसकी खेती की जाती है जिसकी मार्केट में पूरे साल मांग रहती है जिसकी कीमत भी औसतन 40-60 रुपे प्रत्किलों की बीच रहती है तरशी वेग्यानकों की माने तो परवल की रोपाई करने के लिए जून से अगस्त और अक्टूबर से नवंबर का समय सबसे अच्छा होता है अगर किसान परवल की खेती करना चाहते हैं तो सबसे पहले खेत की जूताई अच्छी तरह कर लें साथ ही खेत में जल लिकासे की वेवस्ता ठीक करें ताकि बारिश होने पर जल भराव ना हो सके इससे फसल को इजबोने के बजए पौधों की रूपाई करना है इसलिए नरसरी से पौधे खरीद कर भी रूपाई कर सकते हैं उर्वरक में अगर आप जैविक खालत का इस्तेमाल करते हैं तो इससे भी फसल को अच्छी उपज मिलती है परवल के पौधों की बेल को स्केटिंग विधी से सादें ताकि जमीन में बेल और परवल के फलों पर बुरा असर ना पड़े परवल के पौधों की रूपाई के तुरंत बाद सिचाई के भी जरुवत पड़ती है ताकि पौधों में तीजी से विकास हो सके सर्दी में 15 दिनों के अंतराल पर और गर्मी में 10 दिन के अंतरा जताओं को मचान पर चड़ाना होगा इससे खरबतवार और कीटों के प्रकोप की संभावना कम रहती है आप ऐसे परवल की खेती करते हैं तो साल में प्रक्त हेक्टेयर 4 लाख रुपे तक की कमाई कर सकते हैं हमारी या सलाम मश्रा की स्रीज आपको कैसी लगी कमेंड करके जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए जुड़े रहिए किसान तक के साथ अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इससे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन भी दबा अगर बादे